Hello friends, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब? आज मैं आपको ये ब्रालेट बनाना सिखाऊंगी। ये मैंने बनाई है xl साइज़ के लिए और मैं आपको साथ साथ और भी साइज़ के मेज़रमेंट बता दूंगी। और इसमें जो यार्न यूज़ हुई है वो 100 ग्राम के अप्रॉक्स यार्न यूज़ हुई है। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो देखिए, मैं बना रही हूँ एक्स्ट्रा लार्ज साइज़, तो इसके लिए मैंने क्रोशिया 3.50 एम एम का लिया है और यार्न जो है वो डिज़ायर यार्न है। तो क्रोशिया थोड़ा सा पतला और ये जो यार्न है वो थोड़ी सी मोटी लेंगे हम, जिससे उसमें स्पेस नहीं दिखेंगे। और अगर आपको लगता है कि स्पेस दिख रहे हैं तो आप अंदर कोई अस्तर भी लगा सकते हैं। तो आप किसी भी क्रोशिया से, किसी भी ऊन से बना सकते हैं। मैं आपको मेज़रमेंट बताऊंगी, आप उससे बनाइएगा, ठीक है। तो ये देखिए, यहाँ पे मैं बता रही हूँ एक्स्ट्रा स्मॉल अगर आपको साइज़ बनाना है तो ये जो फाउंडेशन चैन रहेगी वो 2 इंच की रहेगी। फिर इसके बाद जो मैं आपको पैटर्न बनाना बताऊंगी वो पैटर्न बनेगा वैसे ही सेम बनाना है आपको। ये जब तक बनाना है आपका जो कप साइज़ है उसकी ये नीचे की जो विड्थ है वो 5 इंचेस की नहीं हो जाती, ठीक है। अगर आप स्मॉल साइज़ की कप बनाना चाहते हैं, स्मॉल साइज़ में जो भी साइजेज़ आते हैं, तो उसके लिए आप ये जो फाउंडेशन चैन है वो 2.5 इंचेस की लीजिएगा। चैन की काउंटिंग की कोई ज़रूरत नहीं है, जितनी भी चैन आपकी आ रही हूँ। और ये जो विड्थ है वो रहेगी 6 इंचेस की। अगर आप मीडियम साइज़ बना रहे हैं तो ये जो फाउंडेशन चैन है, तो अगर आपको मीडियम साइज़ में जो भी साइजेज़ आते हैं, अगर आपको मीडियम साइज़ की ड्रेस आती है तो उसके लिए देखिए आपको ये, ये जो फाउंडेशन चैन है वो 3 इंच की रहेगी और ये वाला जो हिस्सा है विड्थ नीचे का वो 7 इंचेस का रहेगा। और लार्ज साइज़ के लिए ये 3.5 इंचेस का ये रहेगा सल और यहाँ पे सॉरी फाउंडेशन चैन, और ये जो विड्थ है वो 8 इंचेस की रहेगी। और ये जो एक्स्ट्रा लार्ज है वो ही साइज़ मैं बना रही हूँ। तो यहाँ पे देखिए 4 इंचेस का हमें ये फाउंडेशन चैन लेनी है और ये जो विड्थ है वो 8.5 इंचेस की रहेगी। तो देखिए, जो भी आपको मेरे वीडियो जो अपलोड है उनसे रिलेटेड अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम हो तो आप मुझे मैसेज कर सकते हैं। वैसे तो आप वीडियो के नीचे भी मैसेज कर सकते हैं, लेकिन इंस्टाग्राम पे मैसेज करेंगे तो आपको मुझे बताने में इजी रहेगा। अगर आपने कोई गलती की है तो मैं आप, आप फ़ोटो भेज सकते हैं, वहाँ मैं आपको डिटेल में बता दूँगी। और देखिए, अगर आपको कोई रिक्वेस्ट है, आपको कुछ बनाना सीखना है तो आप पहले मेरे चैनल पे थोड़े दिन आप एक्टिव रहिए, मैसेज की कमेंट कीजिए, मैसेज कीजिए और थोड़ा देखिए। मुझे लगे कि आप मेरे वीडियोस रेगुलर देखते हैं तो मैं आपके वीडियो, आपकी रिक्वेस्ट पूरी कर सकती हूँ। कई बार ऐसा होता है कि मैं बना भी देती हूँ तो रिपीट में कोई कमेंट ही नहीं आता। मैंने मैं अपना काम छोड़ के मैं अगर वीडियो कोई एक्स्ट्रा दूसरा किसी ने रिक्वेस्ट की मैंने बनाया तो रिपीट में कमेंट तक भी मुझे नहीं आते हैं। तो इसका मतलब आप जो मेरे चैनल पर अगर एक्टिव रहेंगे तभी तो आप देखेंगे वीडियो कि मैंने बनाया है कि नहीं बनाया है। वो खुद ही रिक्वेस्ट करके ही भूल जाते हैं कि मैंने वीडियो के लिए कमेंट किया था।
कई बार ऐसा होता है। तो अगर आप मेरे वीडियो पे रेगुलर एक्टिव रहेंगे तो मैं आपकी कोई रिक्वेस्ट है तो मैं उसको बना सकती हूँ। ठीक है? तो चलिए शुरू कर लेते हैं। और ये देखिए, यहाँ पे हम बनाएँगे ट्वेंटी चैन। तो देखिए ये यहाँ से हमने ट्वेंटी चैन बनाई है और इनको यहाँ से आप नापेंगे तो ये फोर इंचेस का हो रहा है। ठीक है, फोर इंचेस से हल्का सा थोड़ा सा ज़्यादा है, लेकिन चलेगा और थोड़ा सा एक एक चैन ऊपर एक चैन नीचे चल सकता है। ठीक है, अब देखिए क्या करेंगे, अब फर्स्ट वाली जो चैन है उसको छोड़ेंगे और सेकंड वाली जो चैन है वहाँ पे हम वहाँ से हर एक चैन में एक एक सिंगल स्टिच बनाएंगे। ठीक है, तो यहाँ से तो यहाँ पे मैंने 20 चैन बनाई थी। कई लोगों को इंग्लिश समझ में नहीं आती, मुझे कमेंट आते हैं। तो मैंने यहाँ पे 20 चैन बनाई थी। फर्स्ट वाली हमने चैन छोड़ी तो हमारे पास, और बाकी की जो चैन बची हैं उनमें हम एक एक सिंगल स्टिच बनाएंगे। तो देखिए यहाँ पे ये हमने लास्ट वाली जो चैन बची है इस उसमें इसमें हमें तीन three double three single stitch बनाने हैं। वन टू ये थ्री। अब देखिए ये जो बीच वाला स्टिच है, अगर आप बिगनर हैं तो आप बीच वाले स्टिच को मार्क कर लीजिए। जो हमने ये थ्री स्टिच बनाया है इसका बीच वाला स्टिच। अब यहाँ से देखिए हम ये जो स्टिच है इनके पीछे वाले जो चैन है यहाँ पे, इस पे हर एक पे एक एक सिंगल स्टिच बनाएंगे। ठीक है, ये जो इस धागा है इसको साथ में लेते हुए चलेंगे और चैन बना देंगे। इससे क्या है, ये धागा यहीं पे फिनिश हो जाएगा, फिर हमें इसको हाइड नहीं करना पड़ेगा अलग से। तो ये इस तरीके से ये इस धागे को यहाँ रखा हमने और चैन में क्रोशिया को डाला और सिंगल स्टिच बना दिया। इस तरीके से बनाते हुए। और अगर देखिए आपको स्टिच समझ में नहीं आते तो आप फर्स्ट, लास्ट और बीच का जो स्टिच है उसको मार्क करके रखिए। ठीक है, फर्स्ट वाले को भी, लास्ट लास्ट वाले को भी और ये बीच वाले को भी। अब यहाँ से बनाते हुए मैं लास्ट में आ जाती हूँ। ठीक है, यहाँ तक बना लेंगे। तो देखिए 18 स्टिच हमारे यहाँ थे, 18 इस तरफ हैं और जो बीच वाला स्टिच था उस पर हमने टोटल 19 थे, बीच वाले पे हमने थ्री सिंगल स्टिच बनाए थे, तीन सिंगल स्टिच बनाए थे। चैन वन बनाएंगे और इस तरफ टर्न हो जाएंगे। और देखिए यहाँ से हर एक स्टिच में एक एक सिंगल स्टिच बनाएंगे और बनाते हुए यहाँ जो बीच वाला स्टिच है यहाँ पे आ जाएंगे।
तो देखिए ये हमने लास्ट तक बना लिया, ये बीच वाला स्टिच है। तो यहाँ पे देखिए हम थ्री सिंगल स्टिच बनाएंगे, वन टू थ्री, तीन सिंगल स्टिच हम यहाँ बनाएंगे। अब यहाँ से हर एक स्टिच पे एक एक सिंगल स्टिच बनाते हुए यहाँ आ जाएंगे। तो ये हमने लास्ट तक हर एक स्टिच में एक एक सिंगल स्टिच बनाया है। फिर से देखिए चैन वन बनाएंगे और इस तरफ टर्न हो जाएंगे और हर एक स्टिच में एक एक सिंगल स्टिच बनाएंगे और ये जो बीच वाला स्टिच होगा इसमें तीन सिंगल स्टिच बनाएंगे और इस तरफ से बनाते हुए इधर आ जाएंगे। ठीक है, तो इसी तरीके से इस तरफ से इस तरफ और इस तरफ से इस तरफ बनाना है हमें, जब तक हमारे ये जो इसकी विड्थ है वो 8.5 इंचेस के करीब नहीं हो जाती। ठीक है, तो देखिए ये कप मैंने यहाँ पे बना लिया है और अगर आप रो काउंट करेंगे तो देखिए ये दो रो, ये टू नाइनटीन रो होंगी ये अगर, लेकिन आप क्या कीजिएगा यहाँ से आप नापिएगा, जितना साढ़े आठ इंच ये हो रहा है तो साढ़े आठ इंच ही ये होना चाहिए। चैन हो सकता है क्रोशिया में कोई अंतर हो तो आप रो से काउंट मत कीजिएगा। तो यहाँ पे हमने ये दो कप बना लिए हैं। ठीक है, अब देखिए हमें वेस्ट नापनी है। यहाँ पे जो वेस्ट है वो है थर्टी फाइव। तो आप क्या करेंगे, सेवन, ये टोटल दोनों मिला के हो रहे हैं seventeen inches, eight point five inches का ये वाला नीचे का, एट पॉइंट फाइव इंचेस का नीचे का ये। अब यहाँ पे सेवन इंच की चैन हम यहाँ बनाएंगे वेस्ट के लिए और सेवन इंच की चैन यहाँ बनाएंगे, तो एट सेवनटीन प्लस फोर्टीन हो जाएंगे थर्टी वन। थर्टी वन तो टोटल थर्टी फाइव की वेस्ट है, तो बाकी का जो होगा वो हमारा जो धागा है जो हम इसकी डोरी बनाएंगे उससे जॉइन होगा। तो आपको पीछे कितना खुला रखना है इस चीज़ पे आप डिपेंड करेंगे कि आप इसकी वेस्ट बेल्ट कितनी बना रहे हैं। ठीक है, तो आपको समझ में आ गया होगा कि हमें पीछे की चैन, ये जो वेस्ट की पट्टी है वो किस तरीके से बनानी है। पीछे अगर आपको ज़्यादा ओपन चाहिए, ज़्यादा हिस्सा ओपन चाहिए तो आप कम बनाइए, कितना थ्री इंच का, फोर इंच का, वो हमारा जुड़ेगा। जो हमारी यहाँ पे जो हम पट्टी बनाएंगे जो बांधने वाली, ठीक है, इस पर उतनी आपको उससे बंधेंगी वो। ठीक है, तो आपको कितना ओपन चाहिए ये आप अपने हिसाब से कर सकते हैं वेस्ट में। ठीक है, थोड़ा कम हिस्सा खुला चाहिए या ज़्यादा हिस्सा खुला चाहिए उस हिसाब से। तो देखिए यहाँ पे हम चैन बनाएंगे, पहले चैन बनाएंगे। ठीक है, तो सेवन इंच की चैन बनेगी। तो ये ऊन थोड़ी सी यूज़ की हुई है मैंने तो थोड़ी पतली हो गई। वैसे हमारा ट्वेंटी में फोर इंचेस का हो रहा था, तो यहाँ मैं पहले बना लेती हूँ, फिर आपको बताती हूँ मैंने कितनी चैन कितनी बनाई है और क्या नाप रहा है।
तो देखिए यहाँ पे मैंने थर्टी फोर चैन बनाई हैं तो मैं आपको बता देती हूँ क्योंकि यहाँ पे ये जो यार्न थी वो थोड़ी फ्रेश थी, बिल्कुल नई थी तो मैंने बनाई थी तो इससे मोटा बना है ये। तो यहाँ पे चैन जो हमने बनाई थी फोर इंच की बन रही थी। यहाँ पे ये यार्न में यूज़ कर चुकी हूँ एक बार तो थोड़ी सी खिंच के पतली हो गई। तो यहाँ पे मैंने थर्टी फोर चैन बनाई है और ये सेवन इंच से थोड़ा सा ज़्यादा हो रहा है क्योंकि जब हम इस पर सिंगल स्टिच की रो बनाएँगे तो ये थोड़ी और छोटी हो जाएगी पट्टी, ठीक है। तो अब यहाँ पे हमें ध्यान रखना है ये दोनों फ्रंट होने चाहिए। तो यहाँ पे ये हमने ये देखिए सेवन इंच की पट्टी बनाई है और ये हिस्सा फ्रंट वाला रखेंगे आप यहाँ पे और यहाँ पे ये फर्स्ट वाला जो स्टिच है देखिए फर्स्ट वाली रो इसमें क्रोशिया डालेंगे और सिंगल स्टिच बनाएँगे, ठीक है। अब यहाँ से हर एक रो पे एक सिंगल स्टिच बनेगा। देखिए एक रो यहाँ है, एक यहाँ है, एक यहाँ है, एक यहाँ है, ऐसे करके। इस तरीके से बनाते हुए मैं यहाँ आ जाती हूँ लास्ट में, फिर दूसरा ज्वाइन करेंगे। तो देखिए यहाँ पे हमने चैन बनाई थी, फिर यहाँ पे एक एक सिंगल स्टिच बनाया है। अभी देखिए दूसरा वाला जो हिस्सा है फ्रंट रखिएगा ध्यान से, और ये जो दूसरा वाला कप है इसके फर्स्ट स्टिच में एक सिंगल स्टिच बनाएंगे। तो ये दोनों कप हैं, ये जॉइन हो गए, थोड़ा सा टाइट रखिएगा यहाँ पे इस फर्स्ट सिंगल स्टिच को। अब यहाँ से हर एक स्टिच में एक एक सिंगल, सॉरी हर एक रो में एक एक सिंगल स्टिच बनाते हुए यहाँ आ जाते हैं। तो देखिए थर्टी थ्री स्टिच मेरे इस वाले पे आए थे और थर्टी थ्री स्टिच ही इस कप पे बना है। अब देखिए हमें थर्टी फोर चैन बनानी है जो हमने उस तरफ बनाई थी। One two three four five six seven eight nine ten eleven twelve thirteen fourteen fifteen मैं बना लेती हूँ। तो देखिए ये इस तरफ भी हमने थर्टी फोर स्टिचेस बना लिए हैं। अब देखिए एक चैन और बनाएंगे और देखिए ये जो फर्स्ट सेकंड वाला चैन है इसमें एक सिंगल स्टिच बनाएंगे। और देखिए ये हमें स्ट्रेट चाहिए लाइन, इसलिए हम इस तरीके से बना रहे हैं, नहीं तो चैन थ्री से भी स्टार्ट कर सकते थे। अब ये जो ऊपर ये आगे वाला स्टिच है इसमें से एक स्टिच बनाएंगे, एक सिंगल स्टिच यहाँ बनाएंगे, चैन वन बनाएंगे। अब देखिए यहाँ से ये नेक्स्ट वाली चैन छोड़ेंगे और इससे नेक्स्ट वाली में एक डबल क्रोशिया बनाएंगे।
चैन वन बनाएँगे और एक स्टिच छोड़ेंगे, एक चैन छोड़ेंगे, एक में डबल क्रोशिया बनाएँगे। इस तरीके से बनाते हुए लास्ट में आ जाएँगे, ठीक है, यहाँ तक, ठीक है। ऐसे ही यहाँ पे बनाना है और यहाँ पे भी ऐसे ही बनाना है। तो देखिए ये चैन वन डबल क्रोशिया बनाते हुए हम लास्ट में आ गए। लास्ट में हमारी एक चैन बच रही है तो यहाँ पे मैं एक नॉर्मल डबल क्रोशिया बना दूँगी, स्टिच कम नहीं करने हमें, ठीक है, जिससे दोनों तरफ बराबर रहे। तो हो सकता है आपने कुछ और चैन ली है तो आपका सेम यहाँ पे ना बचे, ठीक है। अब देखिए क्या करेंगे, चैन वन बनाएंगे, इस तरफ टर्न हो जाएंगे और हर एक स्टिच में एक एक सिंगल स्टिच बनाना है। ये देखिए एक ये स्टिच के ऊपर स्टिच बनेगा और एक जो चैन वन का स्पेस है इसमें एक सिंगल स्टिच बनेगा, ठीक है। एक ये डबल क्रोशिया के ऊपर सिंगल स्टिच बनेगा और फिर ये एक चैन वन के स्पेस में एक सिंगल स्टिच बनेगा। इसी तरीके से हमें दो या तीन रो, पहले मैं ये वाली रो बता बनाती हूँ, फिर आपको नेक्स्ट वाली बताऊँगी। तो कुछ रो हमें अब सिंगल स्टिच की बनानी है। तो ये सिंगल स्टिच की रो बनाते हुए हम यहाँ लास्ट में आ गए हैं। अब ये जो ये फर्स्ट स्टिच है देखिए, जिसमें हमने दो चैन बना के और फिर एक चैन वन बनाया था, तो यहाँ भी लास्ट वाले स्टिच में एक सिंगल स्टिच बना देंगे। अब देखिए कुछ रो जो हमें बनानी है वो सिंगल स्टिच की ही बनानी है। उसके बाद फिर एक रो हम वापस ये वाली बनाएंगे। तो जितनी चौड़ी आपको पट्टी चाहिए उस हिसाब से आप बना सकते हैं इसको। तो चैन वन बनाया, टर्न किया और एक सिंगल, हर एक स्टिच में एक एक सिंगल स्टिच बनाएंगे। तो ऐसी कुछ रो मैं बना लेती हूँ, फिर आपको आगे बताऊँगी। तो देखिए यहाँ पे मैंने ये वन, सॉरी शायद फोर फाइव होंगी, फोर या फाइव होंगी। तो देखिए आप ये हमें अब जो रो बनाएंगे हम, उसके बाद ये हमें जो काम करना है नेक्स्ट वाली जो सिंगल स्टिच है रो है वो हमें फ्रंट से काम करना होगा इसका। तो इसलिए मैंने ये यहाँ पे रो बनाई है। अब यहाँ से ये जो रो आएगी वो चैन यही वाली रो यहाँ रिपीट करेंगे तो वो इस तरफ आएगी। फिर यहाँ से हम सिंगल स्टिच की रो बनाएंगे, फिर यहाँ से बनाते हुए वापस ऊपर की तरफ यहाँ पे हमें डोरियाँ बनानी है, तो इसलिए मैंने इतनी रो बनाई है, ठीक है। तो अब क्या करेंगे, देखिए ये वन टू थ्री फोर शायद फोर रो हैं। तो आप देख लीजिएगा ये हमें जो नेक्स्ट वाली सिंगल स्टिच की रो बनानी है वो फ्रंट पे से आनी चाहिए, जो हमें फ्रंट से काम करना है इसमें। देखिए यहाँ पे चैन, यहाँ पे हम फिर से जैसे हमने पहले बनाया था वैसे ही बनाएंगे, चैन वन बनाएंगे, इस तरफ टर्न हो जाएंगे, यहाँ पे एक सिंगल स्टिच बनाएंगे। फिर देखिए ये फ्रंट वाला जो स्टिच है ये मतलब सेकंड वाला, इसमें एक सिंगल स्टिच बनाएंगे, फिर चैन वन बनाएंगे और यहाँ से एक स्टिच छोड़ेंगे, एक में सिंगल स्टिच और सॉरी हाफ डबल क्रोशिया बनाएंगे, ठीक है। फिर चैन वन बनाएंगे, एक स्टिच छोड़ेंगे, एक में डबल क्रोशिया बनाएंगे। तो इसी तरीके से बनाते हुए मैं लास्ट में बना लेती हूँ। फिर नेक्स्ट वाली एक सिंगल स्टिच की रो बनानी है, तो वो भी मैं आपको आगे बता दूँगी। तो देखिए ये हमने रो यहाँ तक बना ली है। अब ये जो लास्ट वाला स्टिच बचा है इस पर हम नॉर्मल एक single stitch sorry double crochet बना देंगे, जैसा हमारा पिछली रो में आया था उसी तरीके से आ रहा है। अब चैन वन बनाएंगे, इस तरफ टर्न हो जाएंगे और हर एक स्टिच पे एक एक सिंगल स्टिच बनेगा, जैसे हम यहाँ बना रहे थे। एक इस पे, एक चैन वन के स्पेस पे, एक यहाँ, एक यहाँ, दूसरी तरफ आ जाएंगे। तो ये हमारा ये वाली जो रो जाएगी वो फ्रंट से जा रही है सिंगल स्टिच की, ठीक है। तो ये सिंगल स्टिच की रो मैं बना लेती हूँ। ये पट्टी हमारी इतनी ही रहेगी, अगर आपको और बड़ी बनानी है तो आप बना भी सकते हैं, लेकिन ये देखिए ये वाले हमारे जो पॉइंट हैं इसमें डोरी आएगी, इसलिए हमने ये वाले ये बनाए हैं। तो अगर आप ज़्यादा चौड़ी करते हैं तो वो डोरी का बीच का स्पेस आपको यहाँ डालना पड़ेगा। देखिए इस, इसमें एक बार डालना पड़ सकता है। ये मैं इसको बना लेती हूँ सिंगल स्टिच की रो को, फिर आगे बताती हूँ। तो देखिए ये सिंगल स्टिच की रो हमने बना ली। अब देखिए हम क्या करेंगे, यहाँ से काम करते हुए पूरा यहाँ तक और पूरा राउंड में वापस दूसरे कोने पे आएंगे, ठीक है। तो यहाँ पे अब ये देखिए एक, अब एक सिंगल स्टिच और हम यहीं बनाएंगे कोने पे, यहाँ तक बना लिए, एक और बनाएंगे जिससे इसका शेप सही रहे, ठीक है। अब यहाँ पे एक सिंगल स्टिच यहाँ पे जितने आ रहे हैं आप काउंट कर लीजिए, और दूसरे उस तरफ भी हमें उतने ही बनाने हैं, दो तीन four five six seven eight nine, और देखिए एक और बनाएंगे, इससे हमारा कॉर्नर सही से आए। अब यहाँ से जैसे हम बना रहे थे एक चैन वन के स्पेस में ऊपर की तरफ आ गए, यहाँ से हमने रो ख़त्म की, ऊपर की तरफ आएंगे। अब देखिए ये इधर से बनाते हुए यहाँ पे बेल्ट बनाएंगे, फिर दूसरे इधर से इस तरफ आएंगे, फिर यहाँ से दूसरे में बेल्ट बनाएंगे और फिर वापस यहाँ पे आ जाएंगे, ठीक है। इस तरीके से बनाते हुए इस तरफ आएंगे। तो ये, ये जो चैन वन का स्पेस है इसमें एक सिंगल स्टिच बनाएंगे, एक सिंगल स्टिच ये डबल क्रोशिया पे बनाएंगे, एक चैन वन के स्पेस में बनाएंगे, ये बनाते हुए मैं यहाँ आ जाती हूँ, ठीक है। देखिए ये <clears throat> सिंगल स्टिच की रो हमने यहाँ बना ली है। अब देखिए ये वाल, ये वाली यहाँ इसमें रो में सिंगल स्टिच की रो बनानी है। हर एक स्टिच में एक एक स्टिच बनेगा। आप ध्यान रखिएगा कहीं अगर आपने एक्स्ट्रा स्टिच बनाया है तो उस तरफ भी उतना ही बनाएंगे जिससे शेम आएगा। तो ये सिंगल स्टिच की रो बनाते हुए मैं यहाँ आ जाती हूँ टॉप पे, ठीक है। तो देखिए ये सिंगल स्टिच की रो बनाते हुए हम मिडिल वाले स्टिच पे आ गए। अब देखिए यहाँ पे हमें चैन बनानी है लंबी। अब चैन जो हमें बनानी है वही हमें यहाँ पे डाल के पीछे की तरफ बंधेगी, ठीक है। तो आप काफ़ी लंबी चैन बना लीजिए, एक्स्ट्रा बन जाएगी तो कोई दिक्कत नहीं है, कम नहीं पड़नी चाहिए। ये पीछे की तरफ से आते हुए और इन इसमें बंधेगी दोनों तरफ, ठीक है। तो यहाँ पे मैं कुछ चैन बना लेती हूँ, मैं आपको बता दूँगी फिर कितनी चैन बनाई है। तो देखिए यहाँ पे मैंने 130 चैन बनाई है। अभी ये चैन छोटी होगी, जब हम इसमें दोबारा से इसमें स्टिच बनाएंगे, स्लिप स्टिच बनाते हुए वापस जाएंगे वहीं तक, ठीक है। ये 130 चैन बनाई है, आप अपने हिसाब से नाप के बना सकते हैं कि आपकी बेल्ट तक आनी चाहिए, ठीक है। अब ये देखिए यहाँ पे ये जो नेक्स्ट वाला स्टिच है यहाँ पे हम इसको स्लिप स्टिच बनाएंगे नेक्स्ट वाले चैन में। अब यहाँ से हमें क्या करना है, हर एक चैन में एक एक स्लिप स्टिच बनाते हुए एंड तक जाएंगे, जिससे जहाँ पे हमने स्टार्ट किया था वहाँ तक, ठीक है। इससे ये मोटी हो जाएगी डोरी और वापस हम इस इस तरीके से जोड़ेंगे तो ये खुलने का भी डर नहीं रहेगा इसका, ठीक है। तो ये स्लिप स्टिच बनाते हुए मैं वापस यहीं पे आ जाती हूँ जहाँ से हमने स्टार्ट किया था। तो देखिए ये स्लिप स्टिच की रो बनाते हुए हम वापस वहीं पे आ गए जहाँ से हमने चैन बनाना स्टार्ट किया था। अब ये जिसमें हमने चैन बनानी स्टार्ट की थी उसमें हम स्लिप स्टिच बनाएंगे, उस वाले स्टिच में, बीच वाले में, ठीक है। अब देखिए यहाँ से फिर से हम सिंगल स्टिच बनाना शुरू करेंगे हर एक स्टिच में, और इधर आ जाएंगे बीच की साइड, ठीक है, यहाँ तक आ जाएंगे, ठीक है। तो देखिए ये सिंगल स्टिच की रो बनाते हुए हम यहाँ आ गए, दो स्टिच यहाँ बचे हुए हैं। तो देखिए हम क्या करेंगे, वन टू ही बचे हुए हैं, इसमें हमने सिंगल स्टिच बनाया, चैन वन बनाएंगे और ये जो दो स्टिच हैं इनको छोड़ेंगे और जो थर्ड वाला है उसमें सिंगल स्टिच बनाएंगे। इसे देखिए यहाँ पे थोड़ा सा जॉइन हो गया है ना, थोड़ा ऊपर से खुला खुला नहीं है, अलग अलग नहीं रहेंगे। अब यहाँ से फिर हम हर एक स्टिच में एक एक सिंगल स्टिच बनाते हुए यहाँ कॉर्नर पे आ जाएंगे और जैसे हमने देखिए यहाँ पे चैन बनाई है 130, जितनी चैन हमने यहाँ बनाई है वैसे ही बनाएंगे, सेम यही हमें यहाँ पे बनानी है, ठीक है। फिर बनाते हुए वापस यहाँ आ जाएंगे। फिर यहाँ पे जो हमने सिंगल स्टिच बनाए थे, हर एक स्टिच में एक एक सिंगल स्टिच बनाते हुए चैन वन और इसमें, और फिर ये देखिए यहाँ पे दो स्टिच यहाँ बनेंगे, दो और लास्ट के दो स्टिच बनाते हुए इनको फर्स्ट वाले सिंगल स्टिच में स्लिप स्टिच से अटैच करेंगे। तो ये मैं यहाँ से बनाते हुए पूरा और यहाँ लास्ट में आ जाती हूँ, ठीक है। ध्यान रखिएगा कि जैसा आपने यहाँ बनाया है इस तरफ वैसा ही आप बनाइएगा, कुछ चेंज मत कीजिएगा, ठीक है। तो देखिए हमने ये दोनों तो बेल्टें बना ली हैं और ये सिंगल स्टिच की रो बनाते हुए लास्ट में आ गए हैं, जहाँ से हमने शुरू किया था वापस वहीं आ गए, ठीक है। उतने ही स्टिच हमने बनाए हैं जितने उस तरफ बनाए थे। अब ये देखिए फर्स्ट जो सिंगल स्टिच है इसमें हम इसको स्लिप स्टिच से अटैच करेंगे और ये जो धागा है इसको इस तरीके से हटा देंगे। अब ये जो जितने भी धागे हैं इनको आप स्टिचेस में डाल के और हाइड कर दीजिए जिससे ये दिखे नहीं। अब देखिए हमें इसको डालना कैसे है, ये देखिए, ये देखिए ये हमारी डोरी है, ये इस तरफ वाली जो डोरी है इसको इस तरफ वाले ये, ये देखिए ये यहाँ पे हम डालेंगे। और फिर यहाँ के नीचे वाले हिस्से में डालेंगे, जैसे शूलेस डालते हैं वैसे ही डालना है। ये इधर आ जाएगा। और जो इस तरफ वाली डोरी है इसको पहले हम यहाँ डालेंगे इस वाले में, और फिर हम देखिए यहाँ नीचे वाले में डालेंगे। देखिए इस तरीके से ये यहाँ पे बांधने के लिए हो जाएगा। और मैं इसकी फिनिशिंग करने के बाद आपको पूरा दिखाती हूँ।
तो देखिए ये मैंने पूरा कर ली है और देखिए ये कितनी अच्छी लग रही है, इसकी फिनिशिंग कितनी अच्छी आई है। तो फ्रेंड्स अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, फैमिली और फ्रेंड्स में शेयर कीजिएगा। Thanks for watching.